आप देखना हमेशा के लिए आपका बच्चा तपोवन गुरुकुल हॉस्टेन में पढ़ता होगा और हफ्ते में एक ही दिन यदि फोन करना होता है न तो माँ आपको याद करेगी अपना बेटा पढ़ता है आज मंगल बार है फोन करना होता है बापको तो याद ही नहीं है और बाप फोन लगाएगा बच्चे आएगा बाप क्या पुछेगा बराबर भनें चाहें परीक साहब हैं सब्सक्राश लाब हो जोई है वो भी हाँ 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 मम्मी को दीजियन इतना कहेगा उसका इगो हट हो ले तरह दिक्रानों पहुंच और फिर मालिक का पह जाना प्रश्चन क्या होगा बेटा बराबर एक मिनिट मेरे बच्चे को से बहुत अच्छी लगती है च्यूडा बहुत अच्छा लगता है वहाँ पे मिलता होगा कि नहीं मिलता होगा आप ले जाए मेरे बच्चे की मेरी बात को आज मैं अम्ताबाद हूँ मेरी मा बंबई दादर मेरी बेग इच्छा थी कि जीवन में जब मेरी निश्रा में पहली बार यह चरी पालता संग निकल रहा है तो मेरी मा भी आवे और यह सब देखी आज अचनक मुझे सर्प्राइज दे दी महेंद्र भाई पाता भी नहीं था कि यह पराक्रम वो करने वाले लेकिन जब मुझे बिठाया गया तब मैं आपको नहीं देखता था मैं उन्हें याद करता था आज यहाँ पर मेरी मा बैठी होती वो कितनी खुश हो जाओ उनको लेने के लिए लाने के लिए उमारे चंदन मल जी ने बहुत वार ट्राइज एक दिल लाओ तुमारा साहिब तमारी बाने एक वार लाओ तमें केशो एर्था लाविस और मैंने मेसेद भी दिलवाया बड़े भीया को बताया कि एक दिन बार आते एक मेना उनका पिगड़ चाहता है लेकिन मैं दूसरी बात क्या ना चाहता हूँ आज यदि विखार करके मैं बंबई चला जाओ दादर मेरी मां को पता चले कि मैं आज घर पे आने वाला हूँ जो अपने बैड से खड़े नहीं हो सकते हैं अपने लिए पानी पीने के लिए उसे यदि पता चल जाए कि मेरे बेटे महराज आज मेरे घर आने वाले गए वही मां खुद कीचन में चली जाएगी साप्ची बनाएगी दाल चावल गुरूटी वगेरे बनाएगी खूद बनाएगी और मुझे प्यार से वेराएगी क्योंकि आज मेरा बीटा है और इससे भी आगे कहूं एक बाद मान लोग की संखेस्वर में मैं पहुंच गया कि मुझे पता भी नहीं है और चन्दन भाई ने बाई फ्लाइट मेरी मा को बढाती मैं घोचरी भेरने को गया है एक पात्रे में रोटी आई है मुझे पता नहीं है यो रोटी किसने बता ही बेरते समाई लेकिन मैं गैरंटी के साथ कहूं मेरे मूह में यदी मेरी मा की बनाई हुई रोटी आज भी जाए ना 42 साल होए मुझे दिक्षा लेने के बाद मैंने घर छोड़ा है 42 साल से 42 साल से मैंने मेरी मा के पास नहीं रहा और मेरे पेट में यदी चली जाए तो मैं आज भी कह दूँ यह रूठी मेरी मा की ही है, दुसरी किसी की ताहाद में गाए, इस रूठी में उत्या है, फेस्ट लागा, यह ले इसके ठीक ही का,